Namskar dosto, this is everything channel, everything for you. दोस्तों, आज हम Pregabalin tablet का रिव्यू करने जा रहे हैं। हम इसकी dosage, brand name, side effect, इसको इस्तेमाल करने का तरीका, इसकी विशेषताएं और किन किन जगहों पे ये मिलेगी, इन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। Pregabalin का जेनरिक नाम Pregabalin ही है, इसका composition भी Pregabalin होगा। ब्रांड नेम या टेबलेट का नाम अलग अलग हो सकता है, लेकिन सभी टेबलेट में आपको composition में यही मिलेगा, Pregabalin. इसके इस्तेमाल की बात करें तो इसका इस्तेमाल न्यूरोपैथिक पेन मतलब नसों में होने वाले दर्द, एंजाइटी, एपिलेप्सिया मतलब मिर्गी, इन सभी चीज़ों में किया जाता है। अब बात करते हैं Pregabalin काम कैसे करता है। Pregabalin को खाने पर ये हमारे शरीर में जाके हमारे नसों के दर्द को कम करता है। ये हमारे मस्तिष्क में जाकर मस्तिष्क से नसों में पहुंचने वाले दर्द के संकेत को ब्लॉक कर देता है, जिससे हमारे नसों में होने वाली खिंचाव या दर्द कम हो जाती है और हमें दर्द का पता नहीं चलता है। Pregabalin एक एंटी कन्वल्सेंट है। इसे दांत दौरे और fibromyalgia के उपचार की पहली पंक्ति मानी जाती है, जो कि रीढ़ की हड्डी के चोट, बेचैन पैर सिंड्रोम, मिर्गी और सामान्य चिंता जैसे विकार के उपचार के लिए काम आती है। और इसके अलावा पैनिक अटैक, कमर दर्द, diabetic neuropathy, diabetic nephropathy, trigeminal neuralgia, sciatica, नसों की कमजोरी और नसों में होने वाले सूजन को दूर करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसको खाने से आपको थोड़ा चक्कर आ सकता है, हल्का थकान महसूस हो सकता है, हल्का चिंता हो सकता है, धुंधली दृष्टि, मुंह सूखना, सांस लेने में दिक्कत, पेट में गैस और कब्ज जैसी समस्या हो सकती है। Pregabalin को कौन कौन ले सकता है? ये वो लोग ले सकते हैं जिनके नसों में दर्द, चिंता, घबराहट हो रही हो या रीढ़ की हड्डी में चोट लगा हो या मिर्गी जैसी समस्या आ रही हो। वैसे तो इसे डॉक्टर की सलाह पर लें तो बेटर होगा। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिला इसे डॉक्टर की सलाह पर ही लें। इसके साइड इफ़ेक्ट हृदय और जिगर पर तो कम होते हैं, लेकिन गुर्दे पर इसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा हो सकते हैं। हालांकि आप कोई भी दवाई डॉक्टर को दिखा के लेते हैं तो आपके लिए बेटर रहता है, क्योंकि वो दवाई की डोज, कितने समय तक इसे लेना है, कब इसे बंद करना है, लेना है कि नहीं, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर आपको दवा देते हैं। थोड़ा पैसा खर्च करने में कोई दिक्कत नहीं है अपने सेहत के लिए। सैकड़ों हज़ारों रुपया तो हम लोग फालतू की चीज़ों में उड़ा देते हैं, तो अपने सेहत के लिए इतना तो हम कर ही सकते हैं। और इसके साथ साथ सही डॉक्टर को भी दिखाइए, क्योंकि आज की डेट में डॉक्टर भी बहुत फ्रॉड हो गए हैं। ये आपको सभी अंग्रेजी दवाओं के दुकान पे मिल जाएगा। इसके टेबलेट नेम की बात करें तो lyrica, जिसे फाइजर कंपनी बनाती है, मैक्सगैलिन सन फार्मा द्वारा बनाई जाती है, प्रीगैलिन टोरेंट फार्मा द्वारा बनाई जाती है, और इसी तरह और भी हैं जैसे pregabid, gabawin, pregastar, E T C E T C. इन सभी की प्राइस आपको अलग अलग बाज़ार में मिल जाएगी। ऑनलाइन थोड़ा ये सस्ती पड़ेगी। ये सभी टेबलेट जो मैंने बताया है, इन सभी का मेन इंग्रेडिएंट्स या composition Pregabalin ही है। ये आपको कई पावर में मिल जाएगी, पचास एम जी, पचहत्तर एम जी, डेढ़ सौ एम जी, इसके अलावा और भी कई पावर। एम जी में कंफ्यूज मत होइएगा, एम जी का मतलब मिलीग्राम। इसकी डोज की बात करें तो डॉक्टर आपकी बीमारी के आधार पर इसे निर्धारित करेगा। वो ये टैबलेट दिन में एक बार भी दे सकता है और दिन में तीन बार भी दे सकता है, लेकिन इसकी एक दिन में मैक्सिमम डोज 300 से 600 एम जी हो सकती है। तो ये था Pregabalin tablet का फुल इन्फॉर्मेशन। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे everything channel, everything for you.